आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न दिया है, मेगाफोन क्या है? तो आइए हम लोग इस प्रश्न का उत्तर देते हैं और समझते हैं कि आखिर मेगाफोन होता क्या है। आप चित्र में इस तरह से देख रहे हैं कि एक व्यक्ति जो है एक शंक्वाकार आकृति का एक वस्तु रखा हुआ है, इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, मेगाफोन के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो यह जो मेगाफोन होता है यह ध्वनि विस्तारक यंत्र होता है। ठीक है, क्या होता है? ध्वनि विस्तारक, साथ ही साथ यह ध्वनि प्रवर्धक भी यंत्र है। ध्वनि विस्तारक और साथ ही साथ हम लोग इसमें प्लस कर देते हैं ध्वनि प्रवर्धक यंत्र है। ठीक है, तो हम लोग इस दोनों शब्द का यहाँ पे मतलब समझते हैं कि आखिर होता क्या है। तो देखो, जो ध्वनि होती है, अगर एक व्यक्ति सामान्य रूप से इस तरह से यहाँ पे खड़ा है और यह अगर बोलता है तो इसकी ध्वनि जो है इस तरह से चारों दिशाओं में फैलेगी। ठीक है, और यह ज़्यादा दूरी तक नहीं जा पाएगी। लेकिन अगर हम लोग यहाँ पे मेगाफोन का प्रयोग करते हैं, जैसे इस व्यक्ति ने चित्र में किया हुआ है, तो यह ध्वनि जो है अधिक दूरी तक जाएगी। ठीक है, ध्वनि तरंग जो है अधिक दूरी तक जाएगी, साथ ही साथ यह प्रवर्धित रूप में यानी कि बढ़े हुए रूप में जाएगी, इसीलिए यह ज़्यादा दूरी तय कर पाएगी और ज़्यादा लोगों तक हम लोग संदेश को पहुंचा पाएंगे। ठीक है, तो मेगाफोन जो होता है वह ध्वनि प्रवर्धक और साथ ही साथ ध्वनि विस्तारक यंत्र है, जिसका प्रयोग हम लोग बहुत सारी जगहों में करते हैं। आपने ऐसे बहुत बार देखा होगा टीवी वगैरह में, या फिर जो पुलिस होते हैं, या फिर कहीं पे कोई इमरजेंसी है, दुर्घटना हो गई है, या फिर कहीं पे ट्रैफिक कंट्रोल करना है, तो इस तरह के यंत्र का प्रयोग किया जाता है ताकि हम लोग सभी चीज़ों को व्यवस्थित कर सके, जो कि होता है मेगाफोन। और यह एक शंक्वाकार आकृति का होता है। देखो, यह ध्वनि विस्तारक के साथ साथ ध्वनि प्रवर्धक यंत्र है और यह जो है इसके साथ ही साथ ध्वनि को एक निश्चित दिशा में भेजता है। किधर भेजता है? एक निश्चित दिशा में इसको भेजता है, इसीलिए यह प्रवर्धक और साथ ही साथ विस्तारक का भी प्रयोग होता है। जैसे कि यहाँ पे ये व्यक्ति बात कर रहा था, चारों दिशा में ध्वनि जा रही थी, परंतु इसमें क्या होता है कि एक निश्चित दिशा में इस तरह से ध्वनि का जो है विस्तार होगा, इस तरह से ध्वनि तरंगे जो है आगे बढ़ते जाएंगी। ठीक है, तो मेगाफोन क्या होता है? ध्वनि विस्तारक और ध्वनि प्रवर्धक यंत्र के साथ साथ यह ध्वनि को निश्चित दिशा में गमन कराने के लिए होता है और इसके माध्यम से हम लोग संदेश को दूर स्थानों तक भेज सकते हैं। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।